Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो उन महिलाओं के लिए है जिनको कई महीनों से पीरियड नहीं हुए हैं, जिनके पीरियड्स मेनोपॉज में चले गए हैं, इर्रेगुलर पीरियड्स हैं या खुल के ब्लीडिंग नहीं हो पाती है। तो आज मैं आपको एक ऐसी medicine का नाम बताऊंगी जिसे केवल पाँच दिन खाकर आपके जो इर्रेगुलर पीरियड्स है ना रेगुलर हो जाएंगे। इसके साथ ही ये medicine वो महिलाएं भी खा सकती हैं जिनको अपने period डेट से पाँच दिन पहले अपने पीरियड्स लाने हैं, जिनको कहीं पूजा पाठ या फंक्शन में जाना होता है और वो चाहती हैं कि कुछ दिन पहले उनके पीरियड्स आ जाएं, तो वो महिलाएं भी ये medicine खा सकती हैं। तो ये medicine खाने से पहले दो बातों का जरूर ध्यान रखना है कि ब्रेस्ट फीडिंग मदर इस medicine को ना खाएं और दूसरा है कि अगर आपको कोई भी medicine खाने के बाद चक्कर, वॉमिटिंग, इन्फेक्शन, रिएक्शन कुछ भी करता है ना, तो आप डॉक्टर की सलाह पहले लें, फिर इस medicine को खाएं। अब जान लेते हैं कि इस medicine का नाम क्या है। इस medicine का नाम है प्रीमोलट एन। ये आपको कोई भी मेडिसिन शॉप पे मिल जाएगी। अब प्रीमोलट एन को आपको खाना किस तरीके से है, ये medicine फाइव एम जी की आती है और आपको पूरे दिन में दो बार खाना है, तो हो गई टेन एम जी। तो ये medicine आपको लंच के बाद खाना है, यानी कि आपको दोपहर के टाइम पे खाना है दो या तीन बजे के आसपास, और आपको रात में खा करके सोना है डिनर करने के बाद। तो पूरे दिन में दो बार खाना है, पानी के साथ ले सकते हैं, दूध के संग ले सकते हैं, आपकी चॉइस है। अब इस medicine को इर्रेगुलर महिलाएं कैसे लें, अगर उनको period डेट नहीं पता है तो आप कैसे लोगी? तो ये medicine आप कभी भी शुरू कर सकती हैं, पाँच दिन का कोर्स होता है। आप जब इस medicine को लेना शुरू करोगी, दो से तीन दिन में आपको ब्लीडिंग स्पॉट आना चालू हो जाएगा और पाँच दिन के कोर्स के अंदर ही आपके जो इर्रेगुलर पीरियड्स है रेगुलर हो जाएंगे। अब जान लेते हैं कि जिनको अपने period डेट से पाँच दिन पहले अपने पीरियड्स लाने हैं वो महिलाएं कैसे लें। मान के चलिए कि अगर आपकी पच्चीस तारीख period डेट है तो आप अठारह उन्नीस तारीख से ये medicine लेना शुरू कर दीजिए और एक से दो दिन में जो आपकी पीरियड्स हैं वो आने चालू हो जाएंगे। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इर्रेगुलर महिलाओं को ये गोली किस तरीके से लेनी है और जिनको अपने period डेट से पहले अपने पीरियड्स लाने हैं उनको ये गोली किस तरीके से लेनी है। अगर आपको कोई और भी सवाल पूछना है या फिर कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकती हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना, ऐसी ही वीडियो आपके लिए आती रहेगी। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, thank you.